दोस्तों ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि ये वीडियो बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है आपके लिए। ये वीडियो उन के लिए बहुत ही वाइटल है जो राइडिंग करना बहुत पसंद करते हैं, जो स्टेट टू स्टेट ट्रैवल करना पसंद करते हैं अपना बाइक को लेके, जिनका day to day activity bike के ऊपर डिपेंडेंट है। मतलब कुछ भी काम आप करने जाते हैं तो बाइक ही एकमात्र आपके पास चीज़ है, एक ट्रांसपोर्ट का एक उपाय है जिसके ऊपर आप फुल्ली डिपेंडेंट है। क्योंकि ऐसे बहुत सारे इंसिडेंट सामने आ रहा है, इनफैक्ट मेरे साथ भी हुआ है, जहाँ पे mParivahan app और digilocker ऐप को ठीक से मान नहीं रहे हैं, मतलब पार्शियली मान रहे हैं या तो मान ही नहीं रहे हैं। तो इस चक्कर में बहुत सारे लोग हैरास हो रहे हैं और सबके मन में ये क्वेश्चन उठ रहा है कि क्या ये एप्लीकेशन वैलिड है, क्या करें हम लोग, डॉक्यूमेंट साथ में रखें, जितने भी गाड़ी में डॉक्यूमेंट है, आरसी हो गया, टैक्स इनवाइस हो गया, पीयूसी हो गया, जितना भी डॉक्यूमेंट सब हार्ड कॉपी रखना है या नहीं रखना, क्या करें, टोटली कंफ्यूजन मैटर क्रिएट होकर रखा है। तो आज विद डॉक्यूमेंट एक मैं शो करता हूँ मैं आपको, एक ये गवर्नमेंट डॉक्यूमेंट है, कहाँ से इसको प्रिंट आउट करना है नहीं करना है मैं आपको लास्ट में बता दूंगा। जितने भी पॉइंट्स है मैं आपको यहाँ पे रीड आउट करूँगा और विथ फैक्ट्स मैं आपको बताऊँगा कि ये पॉइंट इसका मतलब क्या है, और कुछ फैक्ट्स भी ऐसे मैं आपको आपके साथ मैं शेयर करूँगा जो एक्चुअली घटा है, ठीक है। तो वीडियो लास्ट तक देखिएगा दोस्तों। ये डॉक्यूमेंट आपको mParivahan application में ही मिल जाएगा, कहाँ से आपको डाउनलोड करना पड़ेगा मैं आपको लास्ट में दिखा दूंगा। हर एक पॉइंट को मैं रीड आउट करूंगा, वीडियो थोड़ा लेंदी हो जाएगा दोस्तों, लेकिन फिर भी मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि आपके भलाई के लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है। तो पहले जान लेते हैं ये जो नोटिस है कौन किसको भेज रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे ऊपर में आप देख सकते हैं एक नंबर दिया हुआ है R T one one zero three six sixty four slash two zero one seven M V L, ठीक है। तो ये मोटर व्हीकल रूल में ये इसका एक नंबर है, जिसमें government of India ministry of road transport and highways, मतलब MoRTH M O R T H M V L section, ये नोटिस दिया जा रहा है किसको, to the chief secretaries, the director general of police, the principal secretaries, the secretaries, department of transport, the transport commissioners of all the states and union territory administrations, ठीक है। तो देख लीजिए किसको किसको दिया जा रहा है ये नोटिस, और सब्जेक्ट क्या है, acceptance of driving licence, certificate of registration, vehicle insurance और other information presented through DigiLocker और mParivahan platform registration. तो यहाँ पे देखिए कहा क्या जा रहा है, this ministry has been receiving grievance after the implementation of the certain provisions of new motor vehicles act 2019 where citizen have raised, यहाँ पे देखिएगा, the citizen have raised the concern that the document available in DigiLocker app of Ministry of Electronics and Information Technology or mParivahan app of this ministry are not been considered valid by some enforcement officers of traffic police or the motor vehicles department of the state or union territories. Citizens are unnecessarily being harassed and asked to produce the original documents. When they are not able to produce the original physical copy of the documents and produce only the digital documents, they are being considered as driving without driving license, RC, insurance, PUC and others and being fined for it. ठीक है, मतलब ये एकदम प्रैक्टिकल घटना मिनिस्टर के सामने उठ के आया है, जो चीज़ हम लोग का साथ अभी हो रहा है, बहुत जगहों में हो रहा है, ऐसा रिपोर्ट आ रहा है। जब भी कोई ट्रैफिक पुलिस गाड़ी रोक के डॉक्यूमेंट मांग रहे हैं और हम लोग जब एम परिवहन या डिजी लॉकर ऐप को शो कर रहे हैं तो ये वो चीज़ वो लोग मान ही नहीं रहे हैं, उसको एक्सेप्ट ही नहीं कर रहे हैं। जहाँ पे already mParivahan app and digilocker app government उसको क्लियरेंस दे चुका है, क्योंकि ये गवर्नमेंट एप्लीकेशन ही है जहाँ पे गवर्नमेंट खुद चाह रही है कि पब्लिक इसको यूज़ करें, लेकिन जो enforcement officers of traffic police जो भी हैं वो लोग इसको मान नहीं रहे हैं। तो ये मैटर उनके सामने उठ के आया है, बहुत अच्छी बात है। सेकेंड पॉइंट में ये कहा गया है कि मिनिस्ट्री ने एक ऑलरेडी नोटिस दिया हुआ है जिसका नंबर है R T one one zero three six sixty four two thousand seventeen M V L, जिसका डेट है एट्थ अगस्त टू थाउजेंड एटीन और टाइटल है acceptance of driving licence, registration certificate और other documents presented through digilocker और mParivahan platform to all state government. जितने भी स्टेट गवर्नमेंट हैं सबको ये कॉपी दिया गया है। अगर कोई इंसान D L, R C, P U C जितने भी डॉक्यूमेंट है अगर डिजी लॉकर और एम परिवहन ऐप से अगर वो शो करते हैं तो जो ऑफिशियल हैं उनको ज़रूर ये मानना चाहिए। ये सब पॉइंट देखने के बाद दोस्तों कोई भी क्वेश्चन मार्क नहीं रह जाएगा, ठीक है। थर्ड पॉइंट में आते हैं। It is again brought to the notice that digital platform like DigiLocker and mParivahan have already been recognized as authenticated digital documents provider applications. Ministry of Road Transport and Highways has also made the necessary amendment in the Rule 139 of the Central Motor Vehicles Rule 1989 for enabling the citizens to produce document or information in the electronic form. As per the amended provision, the citizen can produce the transport related documents or information such as certificate of registration, insurance, fitness and permit, the driving license, certificate of pollution under check and any other relevant document if required in physical or electronic form of demand by a officer in uniform or any other officer authorized by the state government in this behalf. Transport related जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं, आपको पता है डिजी लॉकर में आप और भी, अ, जो डॉक्यूमेंट है उसको आप ऐड कर सकते हैं। तो जितने भी ट्रांसपोर्ट रिलेटेड, अ, डॉक्यूमेंट है, जैसे और भी जैसे हो गया फिटनेस हो गया, परमिट हो गया, तो सारे डॉक्यूमेंट आप शो कर सकते हैं। अगर कोई मांग रहा है, चेक करने के लिए मांग रहा है, तो ये सारे डॉक्यूमेंट अगर उस एप्लीकेशन से आप शो करते हैं तो टोटली वैलिड है दोस्तों। फोर्थ पॉइंट में आते हैं, the minister has issued a standard operating procedure, जिसको एसओपी कहते हैं, जिसमें एक नंबर है R T one one zero three six six four two thousand seventeen M V L dated seventeen twelve two thousand eighty for validation of D L, R C and other transport related information presented in electronic form through I or mobile app platform which is to be adopted for ensuring compliance with provision of Rule 139 of the Central Motor Vehicle Rules 1988. यहाँ पे मिनिस्ट्री ने ऑलरेडी एक एसओपी बनाया गया है जो कि सब में ऑफिसर्स जहाँ जहाँ स्टेट गवर्नमेंट हो गया हर जगह में ये डिस्ट्रीब्यूट किया गया है कि कैसे DLRC and other transport related information को वैलिडेट किया जाएगा। फिफ्थ पॉइंट में आता है, if the citizen is not able to show the digital copy or information on digilocker or mparivahan due to unavailability of mobile or any such platform, in such a case the enforcement agency can verify the details of DL and RC on their mparivahan app or the e-challan app by entering the DL number of the vehicle number. ठीक है, तो ये पॉइंट बहुत ज़्यादा वैलिड है। ये जो चीज़ है मेरे साथ खुद हुआ था। एक मैं एक वीडियो पोस्ट किया था जहाँ पे मुझे, मैंने बताया था कि एक ऑफिसर ने मुझे कहा था कि आप डॉक्यूमेंट शो कीजिए, आपको एटलीस्ट वन डॉक्यूमेंट रखना ही है आपके पास, भले आपका पास एम परिवहन हो या डिजी लॉकर हो। रीज़न भी मैंने आपको बताया था, अगर वो वीडियो है तो ऊपर आई बटन में है, मैं आप वहाँ पे क्लिक करके आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे ये चीज़ कहा गया है, अगर इनकेस अगर आप मान लीजिए मोबाइल का बैटरी डाउन हो गया, आप मोबाइल को ओपन नहीं कर पा रहे हैं या मोबाइल भूल के आ गए हैं, आपके पास कुछ भी नहीं है, तो क्या होगा? तो जो ऑफिसर हैं, ठीक है, उनके पास भी एप्लीकेशन है, वो डीएल नंबर दे के या आरसी नंबर पुट करके आपका जो भी इंफॉर्मेशन है आप वो वहाँ पे देख सकते हैं। ये भी प्रोविज़न दिया गया है। तो इस पॉइंट में जो मेरा पर्सनल व्यू है मैं आपको बताता हूँ, मुझे कहीं ना कहीं लगता है आपको यहाँ पे अपना एक आइडेंटिटी कार्ड कैरी करना चाहिए, जैसे आधार कार्ड हो गया, वोटर आईडी कार्ड हो गया, क्योंकि अगर जो ऑफिशियल हैं अगर वो वेरीफाई करते हैं आप ही वो बंदा है, उनको पता कैसे चलेगा, ठीक है। तो मुझे लगता है यहाँ पे एटलीस्ट वो डॉक्यूमेंट आपको कैरी करना चाहिए। आते हैं सिक्स वाला पॉइंट में, in light of the operation of certain provision of the motor vehicles 2019 and especially the revised provision of the penalties, it is important that information available in electronic form under rules be accepted and the undue harassment and inconvenience to citizens be avoided. The objective of new Motor Vehicles Act 2019 is to facilitate citizens and to increase evidence of law and improving the road safety. Unnecessary harassment and fine on person for just not able to produce the physical copy is not justified as per rules. Provision of handheld device for mParivahan और ई चालान, यहाँ पे देखिएगा ई चालान का भी प्रोविज़न है दोस्तों, मतलब अगर चालान भी काटा जाता है तो आपको कोई डॉक्यूमेंट कैरी नहीं करना है, इसका मतलब यही निकलता है कि ये प्रोविज़न भी दिया गया है। E challan with requisite machine may be made available to the enforcement officer, मतलब ई चालान के लिए भी कोई डिवाइस या मोबाइल ऐप ऐसा हो सकता है जो कि एनफोर्समेंट ऑफिसर के पास हो, जिसके लिए कोई भी डॉक्यूमेंट आपको शो नहीं करना पड़ेगा, मतलब डीएल नंबर, मतलब आपके डीएल नंबर से भी वो चालान काट सकते हैं। तो यहाँ पे क्लियर क्लियर दोस्तों मेंशन है कि unnecessary harassment and fine for person For just not to able to produce the physical copy, मतलब अगर आप डॉक्यूमेंट अगर शो नहीं कर पा रहे हैं तो हैरेसमेंट करने का कोई सवाल ही नहीं उठता। यहाँ पे काफ़ी केसेस यहाँ पे देख सकते हैं। मैं इनफैक्ट फेसबुक में कुछ ग्रुप में मैं ज्वाइन, मैं ऑलरेडी हूँ, जो कुछ राइडिंग ग्रुप हैं, वहाँ पे काफ़ी ऐसा मैटर उठ के आता है कि डॉक्यूमेंट शो करने के लिए हैरेसमेंट किया जा रहा है, जहाँ पे digilocker और mparivahan app में सब कुछ लोड है और सब कुछ वैलिड है, कुछ भी इनवैलिड नहीं है। मतलब पीयूसी सब ओके है, सब कुछ इंश्योरेंस सब ओके है, लेकिन फिर भी वो चीज़ को मान ही नहीं रहे हैं इस एप्लीकेशन को। तो ये बहुत ही गलत चीज़ है। पीछे में जिसका साइन देख रहे हैं वो है डायरेक्टर ऑफ MORTH, जिनका नाम है पीयूष जैन। तो ये डॉक्यूमेंट, ये दो पेज का जो डॉक्यूमेंट है बहुत ही वाइटल है दोस्तों आपके लिए। प्लीज़ आप ये आप अपने साथ कैरी कीजिए। कहीं पे भी अगर ऐसा प्रॉब्लम हो रहा है और कोई भी ऑफिशियल एनफोर्समेंट ऑफिशियल अगर इस चीज़ को मान नहीं रहे हैं किसी भी हालत में, तो काइंडली इस डॉक्यूमेंट को शो कीजिए। एटलीस्ट कुछ तो हेल्प मिलेगा आपको। मैं इसके बाद ये डिबेट में नहीं जा रहा हूँ कि आ, कुछ भी कर लो भाई, फिर भी आपका चालान कटना ही है। अगर पुलिस ठीक कर ले कि ये चालान काटना है तो का, आपका चालान कटेगा ज़रूर। मैं ये सब चीज़ में नहीं जा रहा, लेकिन ये कह रहा हूँ कि आप अपने साइड से सब कुछ ओके रखिए। आप अपने साइड से जितना भी इंफॉर्मेशन हो सके गैदर करके रखिए, ताकि आपको बोलने में या अपना पॉइंट को स्ट्रॉन्ग करने में आपको हेल्प मिले। दोस्तों अभी जिस मोबाइल से मैं वीडियो बना रहा हूँ उसी मोबाइल में स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन करके मैं आपको दिखाता हूँ कि ये डॉक्यूमेंट आपको मिलेगा कहाँ। लेकिन उसके पहले मैं आपको बता दूँ, प्लीज़ अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा है तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। इस वीडियो को जितना हो सके आप शेयर कीजिए अपने फ्रेंड के साथ, अपने रिलेटिव के साथ, ताकि कोई भी हैरेसमेंट में ना पड़े। तो यहाँ पे मैं अपने मोबाइल में स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन कर दिया है और मैं आपको mparivahan app में लेके चलता हूँ। तो यहाँ पे मेरा जो भी डिटेल्स है यहाँ पे शो कर रहा है। यहाँ पे जो ऊपर में notification bell icon देख रहे हैं आपको वहाँ पे क्लिक करना है दोस्तों, ठीक है। वहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको दो टैब यहाँ पे मिलेगा, एक है जनरल नोटिफिकेशन, दूसरा है मिनिस्ट्री नोटिफिकेशन। तो यहाँ पे लोड होने देते हैं यहाँ पे। तो जनरल इन्फॉर्मेशन में आपको देखने को मिलता है कि ये एप्लीकेशन अपडेटेड है या नहीं, वर्जन यहाँ पे आपको दिखाई देता है। आपको जाना है मिनिस्ट्री नोटिफिकेशन में। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मंडे सितंबर, यहाँ पे आप देख सकते हैं मंडे सितंबर ट्वेंटी थर्ड 2019, ये notification डेट लास्ट ईयर निकला था। और यहाँ पे आपको व्यू करना है। तो यहाँ पे जितने भी MORTH के साइड से जो भी डॉक्यूमेंट प्रोवाइड किया जाता है यहाँ पे आपको मिल जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं ड्राइव में क्लिक करता हूँ, मेरा ऑलरेडी ये डाउनलोड है तो यहाँ पे वही डॉक्यूमेंट ये ओपन हो रहा है। आप यहाँ पे डाउनलोड कर लीजिए। डाउनलोड करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं ये डॉक्यूमेंट आ गया, आ गया और यहाँ से आप इसको प्रिंट आउट निकाल सकते हैं। इसको आप डाउनलोड भी कर सकते हैं, सेंड फाइल करके कहीं पे से जैसे भी हो आप इसको डाउनलोड कीजिए दोस्तों, ठीक है। तो thanks for watching Awesome Tech Riders and keep watching Awesome Tech Rider दोस्तों।